कहते हैं ना, छींका टूटा और बिल्ली लपकी, कुछ वैसा ही हो गया है। China का नो फ्लाई जोन, China के रक्षा मंत्री का पुतिन के पास पहुंचना माने ताइवान पर हमले की तैयारी। और अब इसमें अड़ंगा डाल दिया America ने। America ने अपने वॉरशिप को दिया है भेज, और वो भी चैलेंज के साथ कि हम ताइवान स्ट्रेट में खड़े होएंगे, मार कर दिखा सकते हो तो मार कर दिखाओ, हम लड़ने के लिए तैयार हैं। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं एक तरफ ब्रिटेन ऐलान कर रहा है, दूसरी तरफ ब्रिटेन के नेवी चीफ भारत आ रहे हैं। आखिर क्या कुछ चल रहा है? क्या ताइवान को बचाने के लिए सहयोगियों का गठन हो रहा है? जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। चीन ना इस वक्त एकदम आक्रामक इस तरीके से हुआ है कि सारी सीमा, सारी लिमिटेशन को तोड़ दे रहा है। अभी क्या हो रहा है, ताइवान के आसमान से गिर रहे हैं मलबे, और ये मलबे ताइवान की धरती पर गिर रहे हैं। किसके मलबे हैं? China के मलबे हैं। और China कह रहा है यह हमारी धरती है, हमारी मर्जी, हम जो करें। कुछ सैटेलाइट्स दाग रहा है China और उन्हें मारकर गिरा भी रहा है, और उसके मलबे गिर रहे हैं ताइवान में। अब एक तरफ से जहां नो फ्लाई जोन घोषित करके रखा हुआ है, दूसरी तरफ से अपनी नौसेना की तैनाती करके रखा हुआ है। तो ये हरकतें तो यही बता रही है कि ताइवान पर कब्जे के लिए किसी भी क्षण बढ़ सकता है China. अब ये देखते हुए कि ये मामला सीरियस है और America की नाक का सवाल है, क्योंकि चचा बाइडेन ने कहा था हम तुम्हें बचाएंगे। पहली बार जब ताइवान को लेकर नैन्सी पेलोसी मामले में आक्रामक हुआ था चीन ना, तब जापान ने एकदम खुल्लम खुल्ला पूछ लिया था America से, बता दो तुम क्या करोगे, ताइवान की मदद करोगे कि नहीं? अगर ताइवान की मदद नहीं करोगे इसका मतलब कल को तुम मेरी मदद भी नहीं करोगे, यानी तुम पर भरोसा नहीं किया जा सकता है। यानी यहाँ पर नाक का सवाल है, America को हर हाल में आना ही था और America ने यहाँ पर वही काम कर दिया है। ताइवान पर हमला होने वाला है, America ने हथियारों के साथ वॉरशिप को भेज दिया है। चीन के पास हर तरह के सैनिकों को मिलाने के बाद बीस लाख पैंतीस हजार एक्टिव सैनिक हैं। ताइवान के पास सिर्फ एक लाख तिरसठ हजार सैनिक ही हैं। यानी ताइवान के मुकाबले चीन के पास बारह गुना ज्यादा सैनिक हैं। और ताइवान को लेकर तनाव काफी बढ़ गया है, क्योंकि अब America ने अपने वॉरशिप को ताइवान स्ट्रेट में भेज दिया है। ये जो इलाका देख रहे हैं इसे कहा जाता है ताइवान स्ट्रेट, और इस ताइवान स्ट्रेट को एक ओपन जगह माना गया है। इसके बगल के जगह से बहुत सारा व्यापार होता है, दुनिया का पचपन प्रतिशत व्यापार होता है। लेकिन China कहता है कि ये हमारा है और अगर तुम आए यहाँ पर तो मैं तुम्हें मुंह तोड़ जवाब दूंगा। अब ऐसे में सवाल उठता है कि America ने वॉरशिप भेज दिया है और एक तरीके से चैलेंज कर दिया है China को कि तुमने जो कहा था मुंह तोड़ जवाब दोगे, वो जवाब दो, हम देखना चाहते हैं। अब ये युद्धपोत ताइवान स्ट्रेट में पहुंच गया है, जहां इस वक्त चीनी नौसेना भी है। यूएस सेवेंथ फ्लीट रविवार को यूएसएस मिलियस का ताइवान स्ट्रेट में पहुंचना, ये बात America ने कहा कि हमारा रूटीन है, हम तो गुजरेंगे ही, ये स्वतंत्र इलाका है, यहाँ हमें गुजरने से कोई नहीं रोक सकता है। और मजे की बात यह है कि ये जो वॉरशिप है ना, इसमें पूरे के पूरे हथियार ठूसे हुए हैं, मतलब जंग के लिए तैयार दिख रहा है। चीन ने कहा कि हमने तो अभी घेरा है और ये जो घेर कर युद्धाभ्यास किया था ये तुम्हें समझाने के लिए किया था। वैसे आपको बता दें, मामला शुरू हुआ है साई जो राष्ट्रपति हैं ताइवान की, वो गई थी America, वहां उन्होंने मुलाकात किया और इस पे गुस्साए चीन ने America के कुछ संगठन जैसे रीगन प्रेसिडेंशियल लाइब्रेरी और उससे जुड़े कई संगठनों को बंद कर दिया कि हाँ भैया तुम अब नहीं आ सकते हो हमारे यहाँ। इसके अलावे ताइवान को भी घेर लिया, युद्धाभ्यास तो बंद कर दिया, पर कहा जा रहा है कि घेर कर ताइवान को अभी भी रखा हुआ है चीन ने। अब America जहां एक्शन वाले मोड में आया है तो देखिए कैसे घटनाक्रम बदल रहे हैं। ऐसा कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर कल की सुबह जगे, परसों की सुबह जगे और सुनने को मिल जाए कि ताइवान पर हमला शुरू हो गया, ठीक वैसे ही जैसे यूक्रेन में हो गया। इसके पीछे वजह है, जो घटनाक्रम हो रहे हैं उसे जरा ध्यान से देखिए और भारत के लिए ये बेहद जरूरी है। America यहाँ अपने वॉरशिप को उतार रहा है, वहीं अचानक से ब्रिटेन कह रहा है कि नहीं, अब ये आना जाना जो है ना कि हम आते हैं फिर यहाँ से चले जाते हैं, ये चीज नहीं करेंगे हम। इन्होंने कहा कि हमारे युद्धपोत, ब्रिटेन के युद्धपोत अब अस्थायी तौर पर, परमानेंट तौर पर यहाँ पर तैनात रहेंगे। ब्रिटिश सरकार इंडो पैसिफिक क्षेत्र में परमानेंट तौर पर एक युद्धपोत को तैनात करने की तैयारी कर रही है, यानी ये युद्धपोत लगातार गश्ती करता रहेगा। वैसे आपको बता दें, एशिया में ब्रिटेन के दो मिलिट्री बेस हैं, हालांकि इनमें से किसी पर भी अभी तक परमानेंट तौर पर युद्धपोत की तैनाती नहीं की गई थी। ब्रिटिश सरकार का मानना है कि ताइवान पर कुछ भी हो सकता है और इस मामले में हमें पहले से तैयार रहने की जरूरत है। ब्रिटेन इस वक्त कम से कम एक टाइप थ्री वन फ्रिगेट तैनात करने की योजना बना रहा है और कह रहा है कि जल्द ही हम यहाँ और भी चीजें लाएंगे। वैसे आपको बता दें, जापान के जो पीएम है, इन्होंने कहा कि नाटो इस क्षेत्र में आ रहा है, इसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। अप्रैल महीने में ही जापानी विदेश मंत्री ने पहली बार नाटो के मंत्री स्तरीय बैठक में भाग लिया और नाटो को आखिरकार समझा दिया कि यहाँ स्थिति क्या है। ब्रिटेन जहाँ एक तरफ अपनी नौसेना की तैनाती यहाँ कर रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ देखिए, क्यों मैं कह रही हूँ कि ये मामला वो नहीं है जो दिख रहा है, यहाँ पर युद्ध वाले हालात बन रहे हैं। ब्रिटेन के डिफेंस मिनिस्टर, ब्रिटेन के रक्षा मंत्री हैं बेन वॉलेस, ये भारत आए हुए हैं और ब्रिटेन के डिफेंस मिनिस्टर बेन वॉलेस इन्होंने एक बयान दिया है और ये बयान ठीक उस समय दिया है जब ब्रिटेन के तीनों सेनाओं के कार्यकारी प्रमुख एडमिरल डॉनी रेडकिन, जैसे हमारा सीडीएस होता है वैसे ये तीनों सेना के प्रमुख है, ये भारत पहुंचे हुए हैं। एडमिरल रेडकिन यहाँ पहुंचे हैं, इसका मतलब है कि कुछ तो गंभीर है। यहाँ आकर वो भारत के सीडीएस जनरल अनिल चौहान, नौसेना प्रमुख एडमिरल हरि कुमार, थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे, रक्षा सचिव गिरधर अरमाने और अतिरिक्त सचिव रक्षा उत्पादन टी नटराजन के साथ बैठक करते हैं। और इन सब के बीच में ब्रिटेन के रक्षा मंत्री बेन वॉलेस एक संदेश देते हैं, कहते हैं भारत और ब्रिटेन एक स्वाभाविक भागीदार हैं और हम एक दूसरे की सुरक्षा के लिए बातचीत करने के लिए आए हैं। मतलब यहाँ पर मामला गंभीर है, भारत को भी कॉन्फिडेंस में लिया जा रहा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं।